आज हमारे साथ एक खास मेहमान हैं जो भाजपा के राष्ट्रीय महामंत्री हैं, राज्यसभा के सांसद हैं, लेकिन उनकी एक विशेष पहचान ये है कि वो बच्चों के डॉक्टर भी हैं। जो बच्चे बोल नहीं पाते उनकी नब्ज दबाकर वो जान जाते कि इसको परेशानी क्या है। अब राजनीति की नब्ज UTTAR PRADESH में चल रही है, जो तेरह सीटों का चुनाव बचा हुआ है, क्या कह रही है, बड़ी बड़ा फंसा चुनाव है आप लोगों के लिए।
नहीं, ये आप लोगों को लगता है। आप अगर ये मानते हैं कि चुनाव के दौरान दो दिन तीन दिन शहर में घूम करके आप पूरी स्थिति से अवगत हो जाएंगे तो ऐसा नहीं होता। हम लोग वो विद्यार्थी हैं जो पूरे पाँच साल पढ़ते हैं। माननीय मोदी जी दस साल हो गया, शायद ही कोई ऐसा दिन होगा जब उन्होंने कभी आराम किया होगा और शायद ही कभी ऐसा कोई काम उन्होंने किया होगा जिससे जनता का प्रत्यक्ष लाभ न हो। इन दस सालों में वो हमारे नागरिकों के दिल में गहराई तक बैठ गए हैं और इतनी अधिक गहराई तक जा चुके हैं कि जनता जब वोट देने जाएगी तो उसको कमल चुनाव चिन्ह के अंदर भी सिर्फ मोदी जी दिखेंगे।
और ये जो प्रत्याशी बार बार रिपीट किए हो, ये क्या है?
अब देखिए, किसी भी प्रत्याशी को जो जीत के आया है, अनावश्यक रूप से जब तक कोई गंभीर आरोप न हो, कोई बहुत बड़ा विरोध न हो, उसका सिर्फ इसलिए टिकट बदल देना कि हमको टिकट बदलना है, ये तो उसके साथ भी अन्याय है ना।
तो आप मानते हो कि एंटी इनकम्बेंसी नहीं है?
मोदी जी के प्रति प्रो इनकम्बेंसी इतनी अधिक है, इतनी अधिक है कि अगर थोड़ी बड़ी कहीं एंटी इनकम्बेंसी होगी तो वो भी साथ में बह जाएगी। मोदी जी एक सुनामी की तरह लोकप्रियता पा चुके हैं, बहुत गहराई में उनका संदेश जा चुका है। गांव की मेड़ पर बैठी हुई औरतें जिनको हम अक्सर अशिक्षित कह देते हैं ना, राजनीतिक रूप से वो बहुत शिक्षित हो चुकी हैं और अब उनको कोई जात के नाम पर या लाभ के नाम पर या एक लाख रुपया देने वाले हैं हम इसके नाम पर, या हम जातिगत गणना करा देंगे इसके नाम पर, अब कोई उनको बरगला नहीं सकता है, क्योंकि ये कोई एक दिन की बात नहीं है ना।
तो ये जो
दस साल से वो किसी आदमी को उनको उनके जीवन को बेहतर बनाने का प्रयास करते हुए देख रही हैं।
अब तो रुपया खटाखट आने की बात हो रही है कि एक लाख रुपया आएगा और राशन पाँच से नहीं दस किलो देंगे।
अब भाई वचनम किम दरिद्रता, जब आपको मालूम है कि आपकी सरकार आनी नहीं है, आप पचास से घट करके चालीस सीट पर आने वाले हैं, तो लोगों को मूर्ख बनाने में इस प्रकार के वादे कर देने में घर से जाता क्या है।
एक लाख रुपया दे देंगे, खटाखट गरीबी खत्म कर देंगे। गरीबी खत्म करने का इतना ही सामर्थ्य था तो जनता ने तो Congress को पैंसठ साल दिए थे। गरीबी हटाओ गरीबी हटाओ के नाम पर उन्होंने गरीबों को ही हटा डाला। गरीब तो जहाँ के तहाँ रह गए।
अच्छा, ये बताइए कि आप लोग ये कैसे चूक गए? अंबेडकर, संविधान, आरक्षण, तीनों पे आपको विपक्ष फंसा ले गया।
नहीं, हम लोग इसको भी नहीं मानते हैं। जनता बहुत पढ़ी लिखी हो चुकी है और जनता को मालूम है कि इस देश में संविधान 106 बार बदला गया है। जनता जानती है, जनता को मालूम है कि 1950 में देश आज़ाद हुआ और उन्नीस सौ इक्यावन में ही नेहरू जी ने संविधान बदल दिया और लोगों के अपने विचार अभिव्यक्त करने के अधिकार को छीन लिया, लोगों की संपत्ति के अधिकार को छीन लिया। तो इनके सारे काले चिट्ठे और इनके तानाशाही वृत्ति, लोकतंत्र के प्रति इनकी न सिर्फ अरुचि बल्कि वास्तव में अंदर से एक आक्रोश और असहमति। जनता भली बात पैंसठ साल के, जैसे मैंने आपसे कहा कि दस साल में मोदी जी ने अपनी अच्छाइयाँ लोगों के दिल में बैठा दी है, वैसे ही पैंसठ सालों में Congress ने अपनी बुराइयां लोगों के दिल में बैठा दी है और अब वो जल्दी उतरने वाली नहीं है।
तो ये जो इतनी भीड़ आ रही है लाखों लाख की अखिलेश और राहुल की जनसभा में, ये आप लोग नहीं देखते?
देखते हैं। और मैं चुनौती के साथ कहता हूँ, आज देश में माननीय नरेंद्र मोदी जी को छोड़ दिया जाए तो किसी के अंदर ये सामर्थ्य ही नहीं है कि बिना पैसे की भीड़ इकट्ठा कर सके। ये जितने भी लोग आपको दिखते हैं वो सब फंडेड लोग हैं और जो कभी-कभी आप उनके मंचों पर झगड़े देखते हैं, वो झगड़े भी इसीलिए होते हैं कि हम यहाँ आ गए हमके पैसा नहीं मिलल, अब के दे।
अरे उनके पास कहाँ, उनके खाता तक तो सीज कर दियो आप, सब फंडिंग बंद है, कहाँ पैसा है उनके?
अरे आप कैसी बात कर रहे हैं, हम उनके एक नंबर के पैसे को बंद कर सकते हैं। Congress की पहचान दो नंबर के पैसे से है और आज से थोड़े है। मुंदड़ा का जीप कांड हुआ था, सेना का जीप कांड का भ्रष्टाचार करके ये सब पैसा लाए थे। नटवर लाल के माध्यम से इंदिरा गांधी पूरे बैंकों का पैसा लूट लिया करती थी। ये तो पैसे से डूबे हुए हैं ऊपर तक।
अरे अब तो नेहरू छोड़ दीजिए, बहुत पुराना मामला हो गया।
देखिए, नेहरू को छोड़ना बहुत आसान है। अगर उनके उत्तराधिकारी जो उनके नाम पे राजनीति कर रहे हैं, अगर वो ईमानदारी से राजनीति करने लगे, त्याग तपस्या और बलिदान की राजनीति करने लगे, तो लोग उनमें और नेहरू और इंदिरा गांधी में अंतर देखने लगेंगे।
लेकिन जब वो वही कुछ करते दिखेंगे जो नेहरू जी के ज़माने में होता था, कपड़े धुल करके लंदन से आते थे, सुना है कभी आपने? तो जब उनका भी जीवन वैसा ही रहेगा जैसा नेहरू जी और इंदिरा गांधी का था, तो पहले वो तो छोड़े नेहरू और गांधी को अपने नाम के आगे से गांधी हटा ले, वो गांधी तो है नहीं।
तब आप पीछा छोड़ेंगे।
नहीं, हम पीछा नहीं छोड़ेंगे। तब जनता उनके बारे में विचार करेगी कि Congress में क्या कोई नई पौध आ गई है।
अच्छा
देखिए, एक बात समझिए, अगर जनता के मन में उनको लेकर ये भाव न हो तो हम जनता के मन में ये भाव डाल ही नहीं सकते हैं। किसी चीज़ का परसेप्शन पॉलिटिक्स में, उनके बारे में लोग ये मानते हैं कि ये वही हैं खूनी पंजे वाले, पैंसठ साल जो उनका नाम था किसी ज़माने में खूनी पंजा, आज कुर्सी से नीचे हैं तो लाख लाख रुपया, जब कुर्सी पर बैठने लगेंगे तो पचहत्तर का, उन्नीस सौ पचहत्तर में लगाया गया आपातकाल किसी को भूल गया है क्या?
अच्छा, एक सवाल इस चुनाव में बहुत आया बार बार, आप संगठन के आदमी हो, कि जातियों के समीकरण में BJP मात खा गई, कि जैसे ठाकुर पूरब में, पश्चिम में भी नाराज हुआ, पूरब में भी नाराज हो गया,
किसी को नहीं बोला। भारतीय जनता पार्टी कभी भी जातियों का समीकरण नहीं करती है। हम तो हिंदू मुसलमान भी नहीं करते हैं, हम करना नहीं चाहते। हमने तो हमने तो नारा दिया था, सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, सबका प्रयास।
कोई नुकसान नहीं देख रहे हैं आप?
और आप हमारी सारी योजनाओं को देख डालिए, जितनी जनसंख्या मुस्लिम समाज की है उसमें जितने लाभार्थी हैं, अगर उनकी जनसंख्या चौदह परसेंट है तो लाभार्थी इकतीस परसेंट हैं, बत्तीस परसेंट हैं। ये डॉक्यूमेंट पर मैं कह रहा हूँ, इसको मैं चुनौती के साथ कह रहा हूँ।
हाँ, ठीक बात।
हमने तो उनको भी लाभ देने में कोई अंतर नहीं महसूस किया है।
हम्म।
तो हिंदुओं में हम जातिवाद कैसे करेंगे? कुछ लोग कभी-कभी भ्रमित हो जाते हैं तात्कालिक रूप से, लेकिन वो एक आध दो चुनाव होते हैं, लौट के फिर चले आते हैं। हिंदू समाज इन जनरल एक हिंदू के रूप में कम, अब राष्ट्रवाद के नाम पर अधिक वोट करता है।
अच्छा, एक आखिरी सवाल है, एक बात आई कि इस लोकसभा के चुनाव में पहले दो तीन चरण जो गया वो वोट परसेंटेज डाउन रहा, तो लोगों ने कहा कि संघ जो है BJP की पूरे साथ मदद नहीं कर रहा। फिर बात आई कि अब BJP इतनी बड़ी पार्टी हो गई, हमें और जरूरत नहीं। क्या इस तरह की भी कोई बात, इसका असर है?
देखिए, नासमझी की बात है। आप जिस बात को कह रहे हैं कि BJP इतनी बड़ी पार्टी हो गई, ये तो एक स्वाभाविक प्रक्रिया थी। हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष ने ऐसा कुछ भी नहीं कहा था। ये एक सच्चाई है। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ अनावश्यक रूप से अपने नियमों और सिद्धांतों से परे जाकर के भारतीय जनता पार्टी की गतिविधियों में कभी भी हस्तक्षेप नहीं करती है। ये तो एक नॉर्मल रूटीन प्रक्रिया है हमारे उनके बीच की। उसमें उन्होंने कुछ नहीं कहा था, उसको गलत दिशा देने का प्रयास हुआ। और जहां तक कम वोट का सवाल था, सच्चाई यही थी कि उस समय जो पहला चुनाव हुआ हमारे विपक्ष में जो लोग थे वो बहुत कमज़ोर थे, वो हमको कहीं चुनाव प्रचार में चुनौती देखते देते हुए दिख नहीं रहे थे। जब तक युद्ध में दोनों ओर से युद्ध नहीं होता है, जनता को मजा नहीं आता, जनता वोट करने के लिए उत्साहित नहीं होती है। इस नाते चूंकि Congress और Samajwadi Party पश्चिम में लोकदल के हटने के बाद उनकी सारी जड़ें खत्म हो गई थी, इसलिए वो कुछ कोई चुनौती देते दिखते नहीं थे, नहीं दिखते थे तो अपने आप पोलिंग परसेंटेज कम हो गई।
एक आखिरी सवाल, आप कर्नाटक राज्य के प्रभारी भी हैं, वहाँ आप चरम पे पहुंच गई थी BJP, अब क्या उस इतिहास को दोहरा पाएगी इस बार?
नहीं, उससे बेहतर इतिहास दोहराएगी हम।
नहीं, 28 में 27 था, आप क्या दोहराएंगे?
अरे 28 में 28 के ऑप्शन नहीं हमारे पास। और अभी जो विधानसभा चुनाव हम हारे हैं, हमको विधानसभा चुनाव नहीं जीतना है।
हाँ,
135 सीटें वो लोग पाए थे ना, हम 165 पा करके अपनी सरकार आने वाले समय में कर्नाटक में बनाएंगे।
हम्म। लोकसभा में बताइए।
28 की 28 हैं और हम सब उनकी सरकार होने से क्या होता है, जनता तो हमारी है ना।
अरे उनकी सरकार है।
जनता के दिल में जो बैठने वाला है वो तो नरेंद्र मोदी है, वो तो नहीं बैठने वाले हैं। उनकी सभाओं की भीड़ आप देख लीजिए, राहुल गांधी कर्नाटक की जिन सभाओं को कर रहे थे, क्योंकि मैं वहाँ का प्रभारी हूँ, मेरा काम होता है दोनों चीज़ों को आउटलुक देखना। उनकी सभाओं में अगर उनके सभा जर्मन हैंगर में से गाड़ियों को हटा दिया जाए, गाड़ियां अगर भारी बाहर खड़ी करा दी जाए तो 500 लोग भी नहीं होते हैं। और मोदी जी की सभाओं में 50,000, 60,000, 70,000 और लगातार चिल्लाती हुई जनसंख्या, जो मोदी जी को भाषण नहीं करने देती है, इतनी उत्साहित जनसंख्या। तो उनके पास तो जो आते हैं वो सिर्फ उनके वोटर होते हैं, वही उनका वोट होता है उतना। और हमारे पास आज जो आते हैं वो हमारे प्रचारक होते हैं, वो गांव जा करके हमारे चुनाव में हमारा काम करते हैं। दोनों में बड़ा अंतर है।
तो ये डॉक्टर राधामोहन दास अग्रवाल जी थे जो राजनीति में फर्श से लेकर अर्श तक पहुंचे हैं, अपने जीवन को सादगी और ईमानदारी से जीते हैं। जब सियासत में किसी पद पे नहीं होते हैं तो वो क्लिनिक पे बैठ के मरीज देखते हैं, बच्चों के डॉक्टर हैं और अब इस समय पूरे देश में घूम रहे हैं, कर्नाटक के प्रभारी हैं, भाजपा के राष्ट्रीय महासचिव हैं। उनकी बातें कितनी सार्थक और सच्ची होंगी ये 4 तारीख को जब चुनाव परिणाम घोषित होंगे तब पता चलेगा। कैमरामैन पंकज के साथ वीरेंद्र सिंह, Bharat Samachar, gorakhpur.